चैप्टर नंबर 15 विराम चिन्ह। विराम यानी थोड़ा रुकना और चिन्ह यानी कोई साइन, जैसे कोई मार्क। मार्क यानी कोई ऐसा चीज़ जो हमें रुकने का बोल रहा है। पूर्ण विराम, अल्प विराम पहले हम लर्न करेंगे। पूर्ण विराम होता है यानी हम कोई सेंटेंस का अंत करते तो राहुल विद्यालय गया। तो यहाँ राहुल जब विद्यालय गया तो ये पूरा सेंटेंस खत्म हो गया। तो हमने यहाँ नेक्स्ट लास्ट में एक यहाँ छोट ऐसी बड़ी सी एक पूर्ण विराम लगा दिया। ये एक साइन है इसमें बता पड़ता है कि हाँ देखो हमारे सेंटेंस खत्म हो चुका है। तो नेक्स्ट सेंटेंस में चलते हैं, फालतू में से बात नहीं करते हैं। चलो अल्प विराम। अल्प विराम क्या होता है? कोमा। अपना कोमा कॉमन है ये बहुत, ठीक है। जैसे आ, हाँ तो <laughs> हाँ सॉरी <laughs> तो जैसे हम बोलते हैं पेन, पेंसिल। अब हम ऐसे तो नहीं पहनेंगे पेन, पेंसिल, इरेजर, शार्पनर होता है यम्मी, मतलब होता है इम्पोर्टेंट, ऐसे तो नहीं बोलेंगे। हम बोलेंगे पेन, पेंसिल, शार्पनर और इरेजर जो होते हैं ना वो बहुत हमारे लिए इम्पोर्टेंट होते हैं स्कूल के लिए जाने के लिए। तो इतना छोटा सा हमने जब रुका तो हम एक कॉमा को प्रदेश कर मतलब बता रहे कि हमने कॉमा डाला है, हमने छोटा सा अल्प वाला विराम दिया, हमने छोटा सा विराम, अल्प, अर्ध विराम, सेमी कॉलन। एक वाक्य में दो, दूसरा वाक्य, तीसरा वाक्य घुसेड़ने के लिए हम अर्ध विराम का यूज करते हैं, सेमी कॉलन का। जैसे मेरे पापा उठे, ये खत्म, सेंटेंस खत्म, टाटा बाय बाय। बट हमने इसमें नया यूज किया तो सेमी कॉलन लगा के हमने लिखा और धूप भी खिल उठी। तो जब धूप खिल उठी तो हमने ये भी एक सेंटेंस था, अपने आप में एक सेंटेंस है, तो हमने इसको जोड़ने के लिए सेमी कॉलन का यूज करा। यानी एक सेंटेंस में दो, तीन, चार, पाँच, आपकी जितनी मर्जी उतने सेंटेंस घुसेड़ोगे उतने उतने आपको सेमी कॉलन लगाने पड़ेंगे। प्रश्नवाचक चिन्ह, इसमें आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। प्रश्नवाचक यानी कुछ प्रश्न पूछने के लिए कौन, कहाँ, कैसे, क्यों, क्यों, कब, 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 ऐसे करके कुछ हम पूछ लेना, क्यों हो, ऐसे करके वही, ठीक है। अब हम विस्मयादि बोधक, विस्मय सूचक, विस्मय सूचक, सॉरी, तो विस्मय सूचक जो होता है ना बेटा, एक्सक्लेमेटरी मार्क, हम ये कब लगाते हैं? हम ये तब लगाते हैं जब हमें सडन अपनी सडन फीलिंग्स को प्रदेश, मतलब sorry, sudden ex sudden feelings को हम एक्सप्रेस कर रहे होते हैं। अरे क्यों, क्या मतलब, अरे यार। ओ ओ एम जी ओ ऐसे करके कुछ हम अपनी अपनी फीलिंग जो हमें एकदम से निकलती है, वो बताने के लिए। ठीक है, योजक चिन्ह क्या होता है? हाइफन। जैसे दिन, रात, कोई दो शब्द को एक साथ जोड़ने के लिए। ऐसा नहीं कि आप बोल दो कि राम, सीता, उसमें मतलब जैसे आप ऐसे नहीं बोल सकते हो। तो आप ऐसे नहीं बोल सकते कि जैसे जोड़कर नमस्ते। <laughs> जैसे दो ये शब्द है तो आप सब में डैश नहीं लगा सकते हो। जैसे हमें दो ऐसे वर्ड्स बोलने हैं, जैसे वाक्य की बात तो इसका मतलब क्या हुआ? शब्द को जोड़ने के लिए तुलना करने वाले शब्द, यानी दिन रात, हाय रे, जल्दी जल्दी, अरे नहीं मतलब कुछ ऐसा वर्ड्स जो जो विलोम में भी हो और जिनका मीनिंग हो और एक साथ अच्छे लगते हो। जैसे माता पिता ये एक साथ ठीक लग रहे हैं ना? ऐसा हम देखेंगे पड़ोस में तो हम एक साथ ऐसे नहीं कर सकते पड़ोस डैश में, ऐसे तो नहीं अच्छा अच्छा ही नहीं लगा। आप खुद ही देख लो ना भाई, क्या फालतू बनती है। ठीक है, अब निर्देशक चिन्ह निर्देशक चिन्ह ये हमारी हिंदी वाली बुक में नाइन्थ चैप्टर शिष्टाचार में फ़र्स्ट लाइन में आप देख सकते हो और ऐसे यहाँ भी दिख रहा है। ठीक है, मधुमाला में हमारी नाइन्थ चैप्टर में। ठीक है तो एक्चुअली में इसमें क्या हुआ, निर्देशक चिन्ह में जैसे आप कोई निर्देश यानी कोई चीज के आगे फिर आप उसका उत्तर ही दे देते हो। हम ऐसे आंसर के आगे डैश लगाते हैं ना, यानी कोई चीज आंसर आंसर मांग रहा हो और हम उसको वो चीज दे रहे हैं। जैसे मेरे पड़ोस में दो बच्चे रहते हैं, कौन कौन रहते हैं, आप यहाँ निर्देश कर रहे हैं, मतलब बता रहे हैं कौन कौन रहते हैं। तो कौन कौन रहता है? प्रदीप और भुवन। ठीक है। सो, अब है कोष्टक। कोष्टक क्या होता है? Bracket, sorry bracket. So bracket जो होता है ना, वो ये हम ये तब यूज करते हैं जब हमें जैसे कोई वर्ड का मीनिंग बताने के लिए या फिर किसी वर्ड, जैसे हमें बताना चीकू अद्विता, मतलब <laughs> चुक्कू अद्विता, चुक्कू जैसे समझ लो, जस्ट फॉर एग्जांपल चुक्कू जैसे अगर समझ लो चुक्कू टिन, टिंकी का आ, किसका बोलूं, चेतंकर का निकनेम है, क्या है? चुक्कू। तो चेतंकर है ना, उसके आगे हम ऐसे लगाएँगे जिस नाम से आप जाने जाते हो, चेतंकर यानी हमारा भाई चुक्कू है ना, वो हम बताने के लिए, किसी चीज़ को बताने के लिए ऐसे फिर हम यूज़ करते हैं। सो, ये आप समझ ही गए होंगे, अगर नहीं समझे तो आप में कोई प्रॉब्लम है तो उसको समझने का ट्राई करें, ठीक है। अब हमारी बारी आती है उद्धरण चिन्ह की। तो उद्धरण चिन्ह क्या होते हैं? इन्वर्टेड कॉमास। हम बोलते हैं ना inverted comma open, inverted comma close, ऐसे करके हम बोलते हैं ना। तो इसमें दो दो होते हैं। इन्वर्टेड कॉमा एक्चुअली में कैसे यूज होता है बताती हूँ। तो आ, किसी शब्द अथवा कथन के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए कोष्टक हमने देखा है कि जैसे ये भी हमारी <laughs> शिष्टाचार नाइन्थ लेसन मधुमाला मधुबाला में दे रखी है। मैं एक सेकंड आपको कैमरा में करके दिखाती हूँ। इधर आप देख सकते हैं, मुन्नी के बाबूजी आपको मेरे बाबूजी बुला रहे हैं। मुन्नी के बाबूजी आपको मेरे बाबूजी बुला रहे हैं। इसमें हमने देखो मुन्नी के बाबूजी, अब देखो ये देखो, अब आपको सुनो, जैसे हम कोई चीज, कोई इंसान की बात को रिपीट करते हैं तो हम दोहरा उद्धरण चिन्ह यूज करते हैं। जैसे मुन्नी ने कहा, मुन्नी के बाबूजी आपको मेरे बाबूजी बुला रहे हैं। कोई किसी के वर्ड्स हम जब उनको रिपीट करते हैं, किसी की बोली हुई चीज़ें को हम वापस बोलते हैं तो हम दोहरा उद्धरण चिन्ह लगाते हैं, ये लगाते हैं। हमने बहुत बार देखा होगा, हम हु सेड टू हुम में भी आते हैं, है ना। आई लव द वे, जैसे समझ लो किसी ने बोला और फिर पूछना कि who said to whom, who said these word to whom, I love the way, तो हम इन्वर्टेड कॉमा ओपन है, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करके हम दिखाएँगे, ठीक है। तो जब वो ओपन होता है तो हम ऐसा वाला साइन दिखाते हैं और जब वो क्लोज होता है तो हम ऐसा वाला साइन बताते हैं, ठीक है। और यहाँ देखिए ये डैश है।